नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 29 अप्रैल 2023 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है? तो भैया कोर सेक्टर में जो आउटपुट है मार्च में 3.6 परसेंट गिरा है। जो एट कोर सेक्टर से हमारे इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में इनका आउटपुट पिछले पांच महीनों में सबसे कम है, 3.6 परसेंट गिरा है मार्च में। इस पर्टिकुलर स्टैटिस्टिक को समझने की कोशिश करेंगे। बरसौर ऑयल रिफाइनरी प्रोजेक्ट के बारे में बात की जा रही है। महाराष्ट्र के अंदर इस रिफाइनरी प्रोजेक्ट के अगेंस्ट बहुत सारा अपोजिशन हो रहा है, इसको देखेंगे। फिर क्या बोला जा रहा है कि हेट स्पीच के अगेंस्ट आपको एफआईआर रजिस्टर करनी है सो मोटो, चाहे कोई कंप्लेंट आए चाहे ना आए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने राज्य की सरकारों को निर्देश दिया है, इसको देखेंगे। केरला स्टोरी को लेके क्या पॉलिटिक्स हो रही है, इसके बारे में बात करेंगे। दिल्ली में जो रेसलर्स ने यहां पे एफआईआर दर्ज की है बीजेपी के एक सीनियर नेता के अगेंस्ट, इसको लेके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ये न्यूज भी इस समय पे काफी वायरल हो रही है, तो इतनी न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं। उसके साथ वुमेन रिजर्वेशन बिल से रिलेटेड एक आर्टिकल है। आईपीएल में कैसे क्लाइमेट एक्शन को आप कह लो सस्टेन किया जा सकता है। आईपीएल की वजह से बहुत सारे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस होते हैं, कहीं ना कहीं इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी नहीं हो पा रही है, तो उसको कैसे टैकल कर सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर गवर्नर्स ये जो डीले करते हैं बिल्स को एसेंट देने में, इसके बारे में बात करेंगे। कोरियन पेनिनसुला में न्यूक्लियर डेटरेंस की बात हो रही है, तो बहुत सारे यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। वैसे तो देखा जाए चार टॉपिक्स ये और लगभग पांच टॉपिक्स न्यूज के, तो नौ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। इस प्रकार से नौ से दस डेली के बेसिस पे मैं करंट अफेयर्स और एडिटोरियल को मिला के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की न्यूज आपके लिए लेके आता हूँ। I hope आपको अच्छी लगती हो। इसके साथ साथ दोस्तों एक्स्ट्रा करंट अफेयर्स की वीडियो के लिए आप मेरे ऐप Harshit Dwivedi Education पे जा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा आपको। लिंक मेरी एंड्रॉइड की एप्लीकेशन का मिल जाएगा, वहां पर Harshit Dwivedi Education और आईओएस में जो कि बहुत सारे टेक्निकल लूप होल्स हैं, आईपी स्टैंडर्ड की बात करते हैं, पैसे बहुत खर्च करने पड़ते हैं, तो अभी के लिए अगर आप आईओएस यूजर्स हो तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे PJDDN ऑर्गेनाइजेशनल कोड डालिए तो आप मेरी ऐप तक पहुंच जाएंगे। तो I hope आपको ऐप में भी कुछ यूजफुल कंटेंट मिलेगा। वर्ड ऑफ the day देख लेते हैं आज का, ऑर्थोग्राफी। ऑर्थोग्राफी मतलब correct spelling, the art of writing words with the proper letters according to standard usage. मतलब वर्ड्स को लिखने की आर्ट प्रॉपर लेटर्स को इस्तेमाल करते हुए स्टैंडर्ड यूजेज के साथ। चलिए पहली news GS paper one three, problem with women sports, Delhi police registered two FIR in wrestlers case. तो भैया दिल्ली पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट को यह इन्फॉर्म किया है कि ये एक फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट फाइल करेंगे, चूंकि कुछ वुमेन रेसलर्स ने सेक्सुअल हैरेसमेंट के एलिगेशंस लगाए हैं और खासकर जो मेन एलिगेशंस लगाए गए हैं वो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर लगाए गए हैं। ये एक बहुत ही सीनियर नेता है बीजेपी पार्टी के और बहुत ही पावरफुल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। खास बात दोस्तों यहाँ पे यह है, ये थोड़ा सा अजीब लगा कि रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट ये 2011 से, इतने लंबे समय से एक पॉलिटिशियन का, एक पर्टिकुलर स्पोर्ट्स बॉडी का प्रेसिडेंट रहना अपने आप में ये बताता है कि ये एक राइट अप्रोच नहीं है। रेसलिंग बॉडी के फेडरेशंस को लगातार, मतलब प्रेसिडेंट्स को लगातार चेंज करना चाहिए। उससे क्या है कि भाई डाइवर्सिटी आती है, एक कॉम्पिटिटिवनेस की भावना आती है, एक नया प्रेसिडेंट आएगा तो वो ज्यादा अच्छा परफॉर्म करने की कोशिश करेगा, एक ही ओवरऑल पॉलिटिशियन लंबे समय तक बैठा रहेगा तो ऑब्वियस ही बात है उस लेवल की एफिशिएंसी हम नहीं ला पाएंगे। तो इन रेसलर्स के बिहाफ पे सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल साहब इस पर्टिकुलर मैटर को सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उन्होंने बोला कि इस समय पे हम दो काउंट्स पे थोड़ा टेंशन में, एक तो रेसलर्स की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए टेंशन में, दूसरा ओवरऑल हम चाहते हैं कि एक स्पेशल टास्क फोर्स बने। ये स्पेशल टास्क फोर्स बृजभूषण सिंह के अगेंस्ट जो इल्जाम लगाए जा रहे हैं इनकी इन्वेस्टिगेशन करे, जो कि बृजभूषण सिंह के अगेंस्ट ऑलरेडी 40 केसेस चल रहे हैं। इंडियन पीनल कोड सेक्शन 302 मर्डर का केस भी चल रहा है बृजभूषण सिंह के अगेंस्ट, तो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे होनी चाहिए। फिर मिस्टर कपिल सिब्बल ने एक रिकॉर्ड ऑन एफिडेविट भी यहाँ पे प्लेस किया है सील्ड कवर में on the behalf of alleged minor victim. जी हाँ, एक पर्टिकुलर विक्टिम जिसने यहाँ पे सेक्सुअल एलिगेशंस के चार्जेस लगाए हैं वो माइनर है, तो माइनर के द्वारा लगाए गए सेक्सुअल एलिगेशंस के चार्जेस, मतलब आप समझ रहे हो ना, रेप का इल्जाम लगाया जा रहा है। तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे दिल्ली पुलिस कमिश्नर को डायरेक्ट किया है कि आप एक थ्रेट असेसमेंट एक्सरसाइज करिए, ओवरऑल माइनर को सिक्योरिटी प्रोवाइड करिए। फिर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने सॉलिसिटर जनरल से बोला है कि भाई एक कॉपी एफिडेविट की दिल्ली पुलिस कमिश्नर को भी दीजिए ताकि दिल्ली पुलिस कमिश्नर समझ सके कि माइनर को यहाँ पे क्या थ्रेट्स, आप समझ रहे हो ना, ये मैटर बहुत सेंसिटिव हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट अगर दिल्ली पुलिस को बोल रही है ना तो अब दिल्ली पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उस माइनर को बचाना, अगर उसको कुछ भी हो गया ना तो दिल्ली पुलिस कमिश्नर के अगेंस्ट कंटेम्प्ट हो जाएगा और काफी बवाल हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट इस पर्टिकुलर मैटर को यहाँ पे मॉनिटर कर रहा है। जब ये मैटर शुरू हुआ था तो इन रेसलर्स ने फेडरेशन ऑफिशियल्स के ऊपर इल्जाम लगाया, कुछ ऑफिशियल्स के ऊपर यह इल्जाम लगाया कि फाइनेंशियल इंप्रोप्रिटी करते हैं, करप्शन होता है, अनसिम्पैथेटिक तरीके से प्लानिंग की जाती है, जो रेसलर्स हैं उनका मेंटल हैरेसमेंट किया जाता है, और फाइनली जो सबसे बड़ा इल्जाम था वो ये था कि सेक्सुअल एलिगेशन किया है एक senior member of parliament Brijbhushan Sharan Singh ने। इसके रिस्पेक्ट में ऑलरेडी एक वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, what triggered Indian wrestlers protest, ये विनी सर ने बना रखी है, आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए, यहाँ पे भी आपको काफी जानकारी मिलेगी। आगे चलते हैं। Government opposition call for ban on deeply divisive Kerala story movie. ये सरकार, केरला की गवर्नमेंट की बात हो रही है जिसमें प्रति सिनेमा के रिस्पेक्ट में न्यूज काम किए। तो केरला की जो रूलिंग लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट की सरकार है पिनराई विजयन साहब की, और उसके साथ साथ जो अपोजिशन है केरला के अंदर यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, जिसमें जो डोमिनेंट पार्टी है वो है इंडियन नेशनल कांग्रेस, इन दोनों ने ही ओवरऑल इस केरला स्टोरी के अगेंस्ट अपनी आवाज उठाई है। ये जो केरला स्टोरी नाम की फिल्म रिलीज होने वाली है, ये ओवरऑल इसके रिस्पेक्ट में भी एक वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, आप इसको देख सकते हैं। I wanted to become a nurse, now I am a terrorist. इस पर्टिकुलर मूवी में ये बताया गया है कि कैसे, देखिए इस पर्टिकुलर मूवी का क्लेम ये है कि इस्लामिक स्टेट को केरला एक फर्टाइल ग्राउंड लगता है यूथ्स को रिक्रूट करने के लिए, मतलब आराम से धर्म की आइडियोलॉजी के नाम पे यहाँ पे यूथ को रिक्रूट किया जा सकता है, उनको बहलाया फुसलाया जा सकता है और फिर उनको लड़ने के लिए इस्लामिक स्टेट के बिहाफ पे दूसरी कंट्रीज में, इराक, सीरिया, अफगानिस्तान जैसी कंट्रीज में ले जाया जा सकता है। तो यहाँ पे रेड फ्लैग्स पॉइंट आउट किए गए हैं।
अब देखिए बात यह है कि आप एक पूरी कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हो। यहां पे जो केरला की सरकार है, रूलिंग सरकार, ऑपोजिशन सरकार, वो ये बोल रही है कि भाई इस प्रकार की वीडियोस के थ्रू जो आप मैसेज दे रहे हैं वो मैसेज सोसाइटी को तोड़ के रख देगा। ओके, इनफैक्ट जो फैक्ट्स हैं वो ये बताते हैं और इन फैक्ट्स को टेस्टिफाई किया गया है हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा कि 2016 से 2018 के टाइम पीरियड में केरला से बत्तीस हजार आदमी औरत एज अ कंस्क्रिप्ट आईसिस की तरफ से देश के बाहर लड़ने के लिए गए। तो अपने आप में बड़े स्केल पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट हुआ है। और खास बात दोस्तों ये है कि यहाँ पे जो कुछ लेडीज गई थी वो नई नई मुस्लिम बनी थी, वो क्रिश्चियन धर्म की थी, उन्होंने अपने आप को मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट किया था। तो वो इस हद तक यहाँ पे रेडिकलाइज हो गई थी कि लड़ने की, क्योंकि देखिए अमूमन इंसान कभी भी ऐसा डिसीजन नहीं लेता, आप हो चाहे मैं हूं चाहे कोई और भी हो, हम अपने मतलब का डिसीजन लेते हैं और हम ऐसा कोई डिसीजन नहीं लेते जिसमें हमारा नुकसान हो। उसके बावजूद भी इंडिया जैसी सेफ कंट्री को छोड़ के अफगानिस्तान जैसी कंट्री में आईसिस के बिहाफ पे लड़ने जाना मतलब मौत को दावत देने के बराबर है। उसके बाद भी इस हद तक ये लोग डीपली इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, रेडिकलाइज हो रहे हैं कि चले जा रहे हैं। तो जो सिनेमा का ट्रेलर रिलीज हुआ इंटरनेट के ऊपर, यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि कैसे फोर केरला की रेडिकलाइज्ड वुमेन और उनके हस्बैंड आईसिस के बिहाफ पे खोइसान प्रोविंस अफगानिस्तान में लड़ने के लिए गए 2016 में। तो जो कल्चर अफेयर्स मिनिस्टर है केरला के साजी चेरियान, वो बोल रहे हैं कि इस डिविजिव फिल्म का बॉयकॉट होना चाहिए, ठीक है ना, गवर्नमेंट को लीगल ऑप्शंस एक्सप्लोर करने चाहिए इसकी स्क्रीनिंग को रोकने के लिए। फिर जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है वीडी सतीसन, उन्होंने सरकार से बोला है कि भाई आप इस पर्टिकुलर मूवी को केरला के अंदर बैन करो। तो ये सब चीजें फिर बीजेपी के ऊपर और संघ सरकार के ऊपर, संघ परिवार के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो जबरदस्ती इस्लामोफोबिया फैला रहे हैं। देखिए केरला पुलिस ने खुद ओवरऑल ये कंक्लूड किया है कि इस्लामिक स्टेट के सरियल ऑनलाइन प्रोपोगंडा के चलते ओवरऑल ये चार कपल्स केरला छोड़ के अफगानिस्तान में आईसिस के लिए लड़ने गए थे और इसमें से तीन लोग तो नए नए इस्लाम में कन्वर्ट हुए थे। अभी के लिए देखो तो 2019 में काबुल की जेल में ये लेडीज पाई गई, इनके हस्बैंड तो आईसिस के बिहाफ पे लड़ते लड़ते मर गए। इन लेडीज ने जो कि यहां से कन्वर्ट होके गई थी लड़ने के लिए, अफगानिस्तान की सरकार को सरेंडर कर दिया अपने बच्चों के साथ। इनके हस्बैंड्स की मौत हो चुकी है, अभी के लिए वो काबुल के प्रिजन में बंद है। वापस आना चाहते हैं बट अब भारत सरकार ने बोल दिया कि भैया यहां पे जगह नहीं है आपके लिए, क्योंकि बिल्कुल ही टेररिस्ट आइडियोलॉजी के साथ ये वहां पे लड़ने के लिए गए हैं। 2020 में एक वुमेन की वीडियो सोशल मीडिया पे आई थी और इसमें रिपैट्रिएशन की बात होने लगी थी कि भाई ये जो लोग हैं ये इंडियंस, इनको वापस लेके आया जाए। लेकिन भारत की सरकार ने भी डायरेक्टली नहीं बट इनडायरेक्टली बैक चैनल से शायद अफगानिस्तान की सरकार को बता दिया कि हम इनको वापस नहीं लेना चाहते हैं, इनको जेल में बंद रहने दो। तो ये पर्टिकुलर मूवी, अब देखिए इस प्रकार की मूवी काफी सेंसिटिव होती है और अलग-अलग तबके के लोगों की इसके बारे में अलग-अलग राय हो सकती है। तो आपकी जो भी राय है प्रॉपर भाषा में नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। यार गाली गलौज मत करना, वैसे मैं कितना ही बोलूं लोग करने ही लगते हैं, बट फिर भी अब क्या किया जाए, हो सके तो मत करिए।
Next GS paper three Indian economy. Core sectors output dip to five month low of 3.6 percent in March. देखिए ये पर्टिकुलर जो पैरामीटर्स हैं और जो स्टैटिस्टिक्स हैं हर महीने आते हैं। अगर इंडिया के एट कोर सेक्टर्स के आउटपुट की बात की जाए तो मार्च में ये तीन दशमलव छह परसेंट घटा है when compare to March 2022। तो मार्च 2023 में ये मार्च 2022 के कंपैरिजन में कितना घटा है आपका? 3.6 परसेंट घटा। फरवरी में सेवन सॉरी घटा नहीं बढ़ा है, मतलब एक चीज मैं आपको बता दूं, मार्च 2022 के रिस्पेक्ट में मार्च 2023 में ये आउटपुट 3.6 परसेंट घटा बढ़ा है, ग्रोथ है ये, लेकिन ये ग्रोथ कंपैरेटिवली कम है क्योंकि फरवरी 2023 में फरवरी 2022 के कंपैरिजन में 7.2 परसेंट की ग्रोथ थी। तो ग्रोथ तो हुई है बट स्लो डाउन है, ग्रोथ धीरे हुई है, ये बोला जा रहा है यहाँ पे। फिर कोल प्रोडक्शन की बात की जाए तो मार्च में कोल प्रोडक्शन 12.2 परसेंट बढ़ा है। जो फर्टिलाइजर और स्टील सेक्टर का आउटपुट है वो 9.7 परसेंट और 8.8 परसेंट बढ़ा है। रिसेंट मंथ से थोड़ा धीमा है। ये डाटा बताया गया है कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के द्वारा। अगर आप पूरे फाइनेंशियल ईयर 2022-23 की बात करो तो जो कोर सेक्टर्स हैं वो 7.6 परसेंट बढ़े हैं when compare to 2021-22। 2021-22 में 20-21 से कंपैरिजन में 10.4 परसेंट बढ़े थे। क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन यहां पे घटा है, समझ गए। 2022-23 में क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन when compare to 2021-22 1.7 percent घटा है। नेचुरल गैस प्रोडक्शन की बात की जाए तो मार्च में नेचुरल गैस प्रोडक्शन 2023 में 2.8 परसेंट कम है मार्च 2022 से और पिछले तीन महीनों में सबसे कम है। और जो रिफाइनरी प्रोडक्ट हैं वो बढ़े हैं 1.5 परसेंट की स्पीड से मार्च 2023 में। ये जो बढ़ने की स्पीड है ना, ये पिछले साल के करस्पॉन्डिंग मंथ में होती है। तो अगर आप मार्च 2023 को कंपेयर कर रहे होगे तो मार्च 2022 से कंपेयर करोगे, अगर आप जनवरी 2023 को कंपेयर करोगे तो जनवरी 2022 से कंपेयर करोगे। जब कंपैरिजन पिछले महीने से होता है तब साफ साफ लिखा होता है मंथ ऑन मंथ, लेकिन अगर कुछ नहीं लिखा तो समझ लीजिए कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के उसी पर्टिकुलर करस्पॉन्डिंग मंथ से यहां पे कंपैरिजन हो रहा है। कुछ स्टैटिस्टिक्स है, बहुत ज्यादा इन स्टैटिस्टिक्स में घुसने की जरूरत नहीं है। एट कोर सेक्टर्स हैं हमारी इकोनॉमी के, coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertiliser, steel, cement, electricity. ये एट कोर सेक्टर्स 40.27 परसेंट बनाते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का। अगर आप एट कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज की बात करो इंडिया के अंदर तो इनका रिलेटिव वेटेज कितना है, तो रिफाइनरी प्रोडक्ट सबसे ज्यादा, उसके बाद electricity, steel, coal, crude oil, natural gas, cement, fertiliser. Index of industrial production की बात करें तो ये एक इंडिकेटर है जो मेजर करता है changes in the volume of production of industrial products during a given period. इसको कंपाइल किया जाता है और मंथली पब्लिश किया जाता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो कि ministry of statistics and programme implementation के अंदर काम करता है, ठीक है ना। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात की जाए तो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रिसिटी तीनों सेक्टर्स को काउंट किया जाता है। इसमें basic goods, capital goods, intermediate goods सब इंक्लूडेड होते हैं। बेस ईयर क्या है? इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का 2011-12। अगर आप फर्क जानना चाहते हो दोस्तों इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बीच में और index of eight core industries के बीच में, तो आप मेरी इस पर्टिकुलर वीडियो को देख लीजिए। यहाँ पे कौन कौन सी रिपोर्ट रिलीज करता है, रिपोर्ट का रिलीज होने का टाइम क्या है, इन दोनों के बीच का सिग्निफिकेंट डिफरेंस क्या है, ये सब मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो में बहुत प्रॉपर और प्रिसाइज तरीके से आपको समझा रखा है। 10-11 मिनट में पूरा टॉपिक समझ में आ जाएगा। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसको गवर्नमेंट एजेंसीज द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा पॉलिसी मेकिंग के लिए। एक्सट्रीमली रेलेवेंट है ये index of industrial production quarterly और एडवांस जीडीपी एस्टिमेट्स को कैलकुलेट करने के लिए। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। GS paper 3 industrial pollution, Barsar oil refinery project, villagers continue protest against refinery project in Maharashtra. क्या बताया जा रहा है? तो भैया Ratnagiri refinery and petrochemicals limited Barsu नाम की जगह पे है महाराष्ट्र के अंदर। वहां पे 100 की तादाद में विलेजर्स लगातार पांचवें दिन प्रोटेस्ट कर रहे हैं। इनका ये बोलना है कि ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है Ratnagiri refinery and petrochemical limited, ये लोकल इकोलॉजी को तबाह करके रख देगा कोंकण रीजन की, उनकी वे ऑफ लाइफ को बदल के रख देगा। देखिए रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल लिमिटेड कंपनी ऑब्वियसली बात है माइनिंग करेगी, और माइनिंग में इस बात में कोई डाउट नहीं है कि लोकल इकोलॉजी तो देखो खराब होती ही होती। तो यहां पे ये जो प्रोटेस्टर्स हैं वो राज्य की सरकार के सामने डिमांड कर रहे हैं कि ये जो सॉइल सर्वे आप कंडक्ट कर रहे हो उसको बंद करो। हम चाहते हैं कि इस इलाके का ओवरऑल डेवलपमेंट हो, but development at the expense of ecology हम यहां पे नहीं चाहते। 700 प्रोटेस्टर्स को यहां पे डिटेन किया गया है, 112 को बुक किया गया है under sections related to rioting, unlawful assembly and disobedience to public disorder. Chief minister Eknath Shinde साहब ने यहां पे प्रपोज किया है कि भाई ओवरऑल लोकल लोगों की कंसेंट के बिना इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा, हम सिचुएशन को पीसफुल बनाने की कोशिश करें। मतलब भारी बवाल हो गया। यहां पे लीड कर रहे हैं एफर्ट्स को कोंकण विनाशकारी प्रकल्प विरोध समिति। इनके मिस्टर श्रवण ने बोला है कि हम रीजन के डेवलपमेंट के अगेंस्ट नहीं है, बट इस प्रकार की रिफाइनरी एक रेड फ्लैग कैटेगरी में आती है और ये red flag category local ecology को तबाह करके रख देगी, वो हम नहीं होने देंगे। रत्नागिरी रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल लिमिटेड की बात की जाए तो जॉइंट वेंचर कंपनी है। सेकेंड सितंबर 2017 को यह बनाई गई थी। तीन national oil companies of India को मिला के Indian Oil Corporation Limited, Bharat Petroleum Corporation Limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। यहां पे इन तीनों की इक्विटी है fifty is to twenty five is to twenty five. ठीक है ना भाई। ये प्रपोज करता है कि हम एक इंटीग्रेटेड रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनाएंगे वेस्ट कोस्ट ऑफ महाराष्ट्र में। फिर अगर आप देखो तो ये फ्यूल के अलावा ये प्रोजेक्ट और भी कुछ डाउनस्ट्रीम पेट्रोकेमिकल्स प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेगा इंडिया के फास्ट ग्रोइंग फ्यूल्स और पेट्रोकेमिकल की डिमांड को फुलफिल करने के लिए। सऊदी अरेमको और Abu Dhabi national oil company, जो कि दो ग्लोबल ऑयल और गैस मेजर्स हैं, उन्होंने भी अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में पार्टनरशिप करने के लिए और इसके लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन हुआ है। तो इंटरनेशनल प्लेयर्स तक ओवरऑल इस इंटीग्रेटेड रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हैं, बट प्रॉब्लम ये कि लोग बड़े स्केल पे एजिटेशन कर रहे हैं, तो एग्जीक्यूट होगा कि नहीं होगा कह नहीं सकते। Next GS paper 23, judiciary hate speech, register FIR against hate speech even in absence of complaints, Supreme Court direct. तो सुप्रीम कोर्ट ने 28 अप्रैल को राज्यों को डायरेक्ट किया है कि आप सुमोटो बेसिस पे एफआईआर रजिस्टर करिए। अगर किसी भी राज्य के अंदर हेट स्पीच से रिलेटेड कोई भी इंसिडेंट होता है तो आपको कंप्लेन फाइल होने का इंतजार करने की जरूरत नहीं है, एफआईआर फाइल होने का इंतजार करने की जरूरत नहीं है, आप ओवरऑल सीधे सीधे यहां पे प्रोसीड कर सकते हो। एक bench of justice K M Joseph और बीवी नागरत्ना जी ने बोला है कि जो कोर्ट का ऑर्डर है वो सारे हेट स्पीच मेकर्स के ऊपर लागू होगा, irrespective of their religion. Nation का जो सेक्युलर नेचर है उसको हमें किसी भी हाल में प्रोटेक्ट करना है। कोर्ट ने यहां पे यह भी हाईलाइट किया है कि कौन से स्पेसिफिक पीनल प्रोविजंस के अंदर आप बुक कर सकते हो ऑफेंडर्स को। तो एक है section 153 A promoting enmity between different groups on ground of religion, दूसरा है section 153 B imputations assertions prejudicial to national integration, फिर सेक्शन 505 पब्लिक मिसचीफ और section 295 A deliberate and malicious acts intended to outrage religious feelings. ये सब इंडियन पीनल कोड के रेलेवेंट प्रोविजंस हैं और इन रेलेवेंट प्रोविजंस के अंदर हेट स्पीच ऑफेंडर्स को बुक किया जा सकता है, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट यहां पे राज्य की सरकारों को यह डायरेक्शन दे रही है कि अगर कहीं हेट स्पीच होती है तो it will attract offence under section 153 A, 153 B, 295 A and 505 of the Indian Penal Code, ठीक है भाई। और अगर पुलिस ऑफिसर्स किसी भी प्रकार का कोई हेजिटेशन दिखाते हैं इस ऑर्डर को अबाइड करने में तो उसको as a contempt of court देखा जाएगा। ओके, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि पॉलिटिक्स के नाम पे हमारे देश में बहुत हेट फैलाई जा रही है, बहुत घृणाई फैलाई जा रही है। आपने 21वीं शताब्दी को रिलीजन को मजाक बना के रख दिया, रिलीजन के नाम पे लोगों को गालियां देना, उनके अगेंस्ट उल्टा सीधा बोलना, और ये हर धर्म के लोग कर रहे हैं, तो ये बवाल यहां पे नहीं चल पाएगा। आप धर्म का हवाला देकर क्लाइमेट ऑफ हेट को प्रोपोगेट नहीं कर सकते हैं। इसलिए राज्य की सरकारों को क्लियर कट बोला जा रहा है, कंप्लेन फाइल होने की जरूरत नहीं, सुमोटो एक्शन लो, ठीक है। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जाए तो भारत को एज अ सेक्युलर नेशन बनाने की बात की जा रही है, जहां पे फ्रेटर्निटी हो, डिग्निटी हो इंडिविजुअल की, कंट्री की यूनिटी और इंटीग्रिटी हो, प्रेम्बल के गाइडिंग प्रिंसिपल्स पे हम ध्यान दें। ये सुप्रीम कोर्ट ने अक्टूबर में बोला था। अक्टूबर में एक्चुअली में केस इसलिए पहुंचा था कि दिल्ली और हरिद्वार में 2021 में कुछ इंसिडेंट्स हुए थे जहां पे मुस्लिम कम्युनिटी के अगेंस्ट कुछ हेट स्पीच बोली गई थी। इन द टर्न कुछ मुस्लिम कम्युनिटी के लीडर्स भी हैदराबाद के अंदर और देश के अलग हिस्सों के अंदर हिंदू कम्युनिटीज के अगेंस्ट आग उगलते नजर आते हैं। तो ये सारा बवाल, ये सारा रायता बंद होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कट यहां पे बोला है, चाहे कोई भी बोल रहा हो हेट स्पीच, उसके अगेंस्ट एक्शन लेना होगा।
फिर बात करते हैं women reservation bill can not wait any longer. अब ये आर्टिकल लिखा है रीना गुप्ता जी ने, ये नेशनल स्पोक्स पर्सन है आम आदमी पार्टी की। तो एक सेकंड को लग सकता है कि हो सकता है कि आम आदमी पार्टी के फेवर में हो या फिर ओवरऑल उसके हक की बात कर रहा हो ये आर्टिकल, लेकिन ठीक है, यहाँ पे ये वुमेन रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं, पॉलिटिक्स में वुमेन की रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं, तो हाँ भाई इस पर्टिकुलर टॉपिक को हम डेफिनेटली डिस्कस कर सकते हैं। ओके, तो भाई यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, 75 साल हो चुके हैं हमारी आबादी को, अभी भी पार्लियामेंट में सब्सटेंशियल रिप्रेजेंटेशन की कमी है। हमारी जो आधी आबादी है, women is almost half of the population, half of the population के पास पार्लियामेंट में केवल 14% सीटें हैं। तो ये क्या है? This is a systematic exclusion of women from politics. Caste के आधार पर आप रिजर्वेशन किस बेसिस पे देते हो कि भाई जितनी कास्ट की पॉपुलेशन है इंडिया के अंदर उतना कम से कम आप उनको रिप्रेजेंटेशन तो दो। तो वुमेन रिजर्वेशन भी इस आधार पे होना चाहिए, जितनी वुमेन की पॉपुलेशन है इंडिया के अंदर कम से कम उतना रिजर्वेशन तो मिलना ही चाहिए। अब पॉपुलेशन है वुमेन की 50% और पार्लियामेंट में केवल 14% वुमेन, तो ये ठीक नहीं है। वुमेन ने इंडिया की इंडिपेंडेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, डिमॉन्स्ट्रेशन हो, रैली को लीड करना हो, अवेयरनेस बढ़ाना हो, वुमेन ने बहुत कुछ किया। आज की डेट में भी अलग अलग फील्ड्स में वुमेन ऊपर उठ रही हैं, नो डाउट। और अगर आप पॉलिटिक्स की बात करो तो पॉलिटिक्स में भी उठ रही हैं, बट पॉलिटिक्स में उठना थोड़ा वुमेन के लिए मुश्किल हो रहा है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब बनी थी 1949 में, नाइनटीन, खैर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली काफी पहले बनी थी, ओवरऑल 1949 तक तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पे सिग्नेचर भी पड़ गए थे। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में भी बहुत सारी फीमेल रिप्रेजेंटेटिव्स थी। 10 साल पहले तक अगर आप देखो, इनफैक्ट आज भी वेस्ट बंगाल के अंदर तो एक वुमेन चीफ मिनिस्टर भी हैं, तमिलनाडु में अंदर लगभग कई साल पहले जयललिता जी थी, उत्तर प्रदेश के अंदर मायावती जी थी। तो ओवरऑल वुमेन लीडर्स नहीं है इंडिया के अंदर, ठीक है। Sushma Swaraj ji leader of opposition थी लोकसभा में, सोनिया गांधी जी प्रेसिडेंट रही है कांग्रेस पार्टी की और चेयरमैन रही है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की, प्रतिभा देवी पाटिल जी हमारी प्रेसिडेंट रही। तो नो डाउट इंडियन पॉलिटिक्स में बहुत सी ऐसी वुमेन है जो इन्फ्लुएंशियल है, बट ये हैंडफुल है, बहुत कम ऐसी वुमेन है जिन्होंने पेट्रियार्कल बैकलैश को हटा के इतनी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पोस्ट पे अपने आप को एस्टैब्लिश किया हो। ज्यादातर वुमेन ऐसा नहीं कर पाई हैं। तो वुमेन के रिजर्वेशन को इंडिया की पॉलिटिक्स में बढ़ाने के लिए किया क्या गया है? 1955 में सरकार ने एक कमेटी अपॉइंट की थी जिसने बोला था कि 10% सीटें लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में वुमेन के पास होनी चाहिए। फिर 1980s में फिर से वुमेन रिजर्वेशन के लिए मोमेंटम बढ़ा। फिर एक नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान बना वुमेन के लिए 1988 में, जिसने बोला कि जितनी भी इलेक्टेड बॉडीज है उसमें 30% जो सीट्स हैं वो वुमेन के लिए रिजर्व होंगी। इस पर्टिकुलर रिकमेंडेशन को national policy for the empowerment of women में रीइटरेट भी किया गया, जिसको 2001 में अडॉप्ट किया गया। 1993 में पंचायती राज एक्ट ने 33% सीट सारे लोकल गवर्नमेंट बॉडीज में वुमेन के लिए रिजर्व किए। ये एक और सिग्निफिकेंट स्टेप था वुमेन पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के रिस्पेक्ट में। और इसके चलते अगर आप देखो तो 1996 में वुमेन रिजर्वेशन बिल भी इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा के अंदर। यह बिल यह बोल रहा था कि लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में एक तिहाई सीट्स वुमेन के लिए रिजर्व की जाएंगी, लेकिन बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने इस पर्टिकुलर बिल के प्रति बहुत स्ट्रांग अपोजिशन दिखाया। ठीक है, तो बिल तो यहां पे पास नहीं हो पाया। 2010 9 मार्च को बिल राज्यसभा में अप्रूव हुआ और जब यह अप्रूव हुआ तो सोनिया गांधी, सुषमा स्वराज और वृंदा करत सीपीआईएम की एक दूसरे के साथ हाथ पकड़े नजर आई। ओवरऑल ये दिखाना चाह रही थी कि हाँ भाई वुमेन यहाँ पे प्रोग्रेसिव तरीके से चीजों को आगे ले जा रही हैं, पार्टी एफिलिएशंस यहाँ पे मैटर नहीं करते। पर प्रॉब्लम यह है कि बिल अब तक लॉ बना नहीं है, अब तक ऐसा लीगल नहीं है कि 33% सीटें वुमेन की होंगी ही होंगी, क्योंकि आप देखो तो 14% ही परसेंट वुमेन पार्लियामेंटेरियंस हैं। पूरी दुनिया की अगर आप बात करो तो women leaders male counterparts को आउट परफॉर्म कर रही हैं। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की बात की जाए तो उन्होंने पॉलिसी और गवर्नेंस स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से बनाया है जो जेंडर इक्वालिटी को सपोर्ट करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट को सपोर्ट करते हैं, पॉलिटिकल और लीडरशिप पोजीशंस में वुमेन के रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने की बात करते हैं। अगर आप वुमेन लीडरशिप रखते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल रवांडा, एक सेंट्रल अफ्रीकन नेशन, यहां पे बहुत जेनोसाइड हुआ, बहुत लोगों की मौतें हुई हैं, लेकिन जब वुमेन लेड लीडरशिप यहां पे आई, या ग्रुप ऑफ वुमेन जब इस पर्टिकुलर कंट्री की पॉलिसीज को डिवाइस कर रही थी, तो उन्होंने बहुत की सोशल इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किए जो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिविटी से आज हमको नजर आ रहे हैं। नॉर्वे ने 2030 में एक कोटा सिस्टम लगाया जिसमें 40% सीट कॉर्पोरेट बोर्ड्स पे वुमेन के लिए रिजर्व की गई। तो आप कह सकते हो कि अपने आप में वुमेन का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन देश की डेवलपमेंट को इंश्योर करता है। और इंडिया वैसे भी विश्व गुरु बनना चाहता है, तो हम इंतजार नहीं कर सकते कि और हम इक्वालिटी के लिए वुमेन को वेट कराएं। वुमेन को इक्वालिटी मिलनी चाहिए और उसमें पॉलिटिकल इक्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, फिर आईपीएल की बात की जा रही है, आईपीएल किस फैन फेयर से शुरू हुआ। मैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आता हूं इस पूरे आर्टिकल के। उस पूरे आर्टिकल का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि जो आईपीएल के इवेंट्स होते हैं, अगर एक मैच की बात करो तो एक match 10,000 tons of carbon dioxide equivalent से 14,000 tons of carbon dioxide equivalent के एमिशंस करता है। और ओवरऑल पूरा एक आईपीएल का सीजन 7.5 लाख से 9 lakh tons of carbon dioxide equivalent का एमिशन यहां पे कर सकता है। तो ये जो 7.5 लाख से 9 लाख टन्स कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट का जो एमिशन है ना, पूरे सिंगापुर के इलाके का ट्रॉपिकल फॉरेस्ट लगेगा एक साल इस पर्टिकुलर एमिशन को ऑब्जर्व करने के लिए। तो मतलब इतना अनसस्टेनेबल है ये आईपीएल का इवेंट। अब अगर इतना अनसस्टेनेबल है आईपीएल का इवेंट तो इस पर्टिकुलर पॉल्यूशन को कैसे टैकल किया जा सकता है? सबसे खास बात दोस्तों यहां पे यह है कि स्पोर्ट वेन्यू में जब स्पोर्ट खेला जाता है उससे केवल 5% एमिशन निकलता है। जो मेन एमिशन है कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट का वो तब है कि इस पर्टिकुलर आईपीएल की स्ट्रीमिंग में जो डाटा सर्वर्स डिप्लॉय किए जाते हैं वहां पे जो एनर्जी इस्तेमाल होती है, प्लस आईपीएल का मैच देखने के लिए लोग, जो लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं उसमें जो एनर्जी वगैरह आपके लोग you know consume होती है, लग्जरी अकोमोडेशन में जो एनर्जी और कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट एमिशन होता है, तो ये सारा कॉस्ट मिला के इतना बड़े स्केल पे एमिशन हो रहा है।
तो इस पर्टिकुलर एमिशन को रोकने के लिए क्या किया जा सकता है, कैसे आईएमएल, आईपीएल को इन्वायरमेंटल फ्रेंडली बनाया जा सकता है? तो जब घरों में एलसीडी स्क्रीन पे टीवी देखा जाता है, मैच देखा जाता है, तो एनर्जी एफिशिएंट एलईडी डिस्प्ले अगर लगे हैं तो वो 35 से 40% एमिशन को कम कर सकते हैं। ओवरऑल आईपीएल स्पोर्टिंग वेन्यू के चलते जो एमिशन हो रहा है उसको 20% तक कम किया जा सकता है, इसके कार्बन फुटप्रिंट को कम किया जा सकता है, ठीक है ना। जो डाटा सेंटर्स और डाटा स्ट्रीमिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जहां से आईपीएल का ब्रॉडकास्ट हो रहा है, अगर उनको रेन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से चलाया जाए तो आईपीएल के कार्बन एमिशंस 10% से यहां पे कम हो सकते हैं। फिर ओवरऑल स्टेडियम में आने जाने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे और एमिशन यहां पे कम हो। तो बेसिकली यहां पे यह बताया जा रहा है कि नेट जीरो सोसाइटी की तरफ अगर हमें बढ़ना है तो ये जो आईपीएल जैसे इवेंट्स हैं ये कैसे क्लाइमेट फ्रेंडली हम लोग बना सकते हैं, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे मेन आपका स्टैटिस्टिक था जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना था, बस यही मेन टॉपिक था इस आर्टिकल का। आगे चलते हैं, नन टू सून। यहाँ पे सुप्रीम, ये जो गवर्नर आपके राज्य की सरकार के द्वारा पास किए गए बिलों को लंबे समय तक पेंडिंग रखता है, इसके बारे में बात की जा रही है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर्स को एक टाइमली रिमाइंडर दिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन उनसे एक्सपेक्ट करता है कि वो राज्य की असेंबली के द्वारा पास किए गए बिल को एक रीजनेबल टाइम फ्रेम में वापस भेजें। क्या होता है कि गवर्नर लंबे समय तक ओवरऑल बिल को पेंडिंग रखते हैं। अभी जो तेलंगाना की गवर्नर है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन, इन्होंने भी राज्य की सरकार द्वारा पास किए गए बिलों को लंबे समय तक पेंडिंग रखा। राज्य की सरकार पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने जब गवर्नर से पूछा, गवर्नर ने बोला साहब हमने तो सारा अप्रूवल दे दिया, दो, दो को मैंने सरकार को रिकंसिडरेशन के लिए रेफर किया है, तो यहां पे अपील को तो डिस्पोज ऑफ कर दिया गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस दिए हैं यहां पे। वो ऑब्जर्वेशंस क्या हैं? सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है कि अगर आप आर्टिकल 200 की बात करो तो उसमें एज सून एज पॉसिबल की इंपॉर्टेंस को सुप्रीम कोर्ट यहां पे समझा रहा है। ये जो expression as soon as possible इस्तेमाल किया गया आर्टिकल 200 के अंदर, इसमें क्लियर कट ये लिखा हुआ है कि गवर्नर लंबे समय तक अपनी मन मुताबिक उस पर्टिकुलर बिल को पेंडिंग नहीं रख सकता, जितना जल्दी हो सके उसको उस पर्टिकुलर बिल को फॉरवर्ड करना है अप्रूवल के बाद, या फिर रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेजना है, अपने पास पेंडिंग नहीं रख सकता। लेकिन आर्टिकल 200 के अंदर देखिए बहुत सारे लेवरेज दिए गए हैं यहाँ पे गवर्नर को। आर्टिकल 200 को आपको यहाँ पे आर्टिकल 163 के साथ मिला के देखना पड़ेगा। आर्टिकल 200 के अंदर पहली बात तो एक टाइम लिमिट फिक्स नहीं की गई है बिल्स पे एक्ट करने के लिए। दूसरा, कौन से बिल प्रेसिडेंट के कंसीडरेशन के लिए भेजे जाएंगे इसका स्कोप नहीं तय किया गया है। तीसरा, ओवरऑल गवर्नर किसी भी बिल पे अपनी एसेंट देने से क्लियर कट मना कर सकता है। तो ये जो तीन चीजें यहां पे गवर्नर को दी गई है ना आर्टिकल 200 में, बहुत बड़ी है। वहीं पे आर्टिकल 163 की बात करो तो आर्टिकल 163 क्लियर कट ये बोलता है कि कोई पर्टिकुलर मैटर गवर्नर की डिस्क्रिप्शन का है या नहीं है, इसके अंदर कोई इंक्वायरी नहीं की जा सकती राज्य की सरकार के द्वारा। तो आर्टिकल 163 और आर्टिकल 200 यहां पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं गवर्नर की पावर को लेके, और इन पावर्स को चेंज करने के लिए, इस डिस्क्रिशनरी बिहेवियर को चेंज करने के लिए या तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा या सुप्रीम कोर्ट को यहां पे कोई स्ट्रांग वर्डिक्ट देना पड़ेगा। इन दोनों चीजों के अलावा कोई प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं निकल सकता। मतलब या तो सुप्रीम कोर्ट को यहाँ पे आके आर्टिकल 200 और आर्टिकल 300 163 के अंदर चीजों को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताना पड़ेगा, गवर्नर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी इंपोज करनी पड़ेगी, नहीं तो पार्लियामेंट को कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना पड़ेगा। फिर अगला, टैकलिंग द थ्रेट, सत्तरवीं एनिवर्सरी है, साउथ कोरिया और यूएस का अलाउंस हुआ है। इस अलायंस को बोला जा रहा है वॉशिंगटन डिक्लेरेशन। इस डिक्लेरेशन के अंदर बोला गया, ये कल मैंने करंट अफेयर्स में बताया था कि यूएस के स्ट्रेटेजिक एसेट्स को कोरियन पेनिनसुला में डिप्लॉय किया जाएगा और एक ज्वाइंट न्यूक्लियर कंसल्टेटिव ग्रुप बनाया जाएगा जो कि टैक्टिकल इंफॉर्मेशन को शेयर करेगा, ज्वाइंट ट्रेनिंग में एंगेज होगा, मिलिट्री रिस्पॉन्सेस को कोऑर्डिनेट करेगा और नॉर्थ कोरिया के हॉस्टाइल एक्शंस को टैकल करेगा। अब ये वॉशिंगटन डिक्लेरेशन में एक बात तो क्लियर है कि न्यूक्लियर एसेट्स को इस्तेमाल करने वाली ताकत पूरी तरीके से यूएस के पास रहेगी, लेकिन यूएस ने बोला कि हाँ भाई हम कोशिश करेंगे कि साउथ कोरिया के पॉलिसी मेकर्स को भी इन्वॉल्व किया जाए, क्योंकि साउथ कोरिया में डोमेस्टिकली एक नोशन ये उठ के आ रहा है कि कल की डेट में नॉर्थ कोरिया उनके ऊपर अटैक कर देता है तो क्या गारंटी है कि यूएस मदद करने के लिए आएगा। तो जब गारंटी नहीं है तो हम खुद की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज को डेवलप करें। लेकिन यहाँ पे वॉशिंगटन कंसेंसस के अंदर यूएस ने साउथ कोरिया को एश्योरेंस दिया है कि अगर कोई भी आपके ऊपर अटैक करता है तो फिर वो कंट्री मैप में बचेगा ही नहीं और हमारे न्यूक्लियर एसेट्स आपकी धरती पर डिप्लॉयड रहेंगे। वो कितने लंबे समय तक डिप्लॉयड रहेंगे वो एक अलग बात है। जैसे कि न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन भेज दी यूएस ने साउथ कोरिया के पास, अब वो लंबे समय तक साउथ कोरिया के पास रहेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। 1991 में भी जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स यूएस ने साउथ कोरिया पे प्लेस किए थे वो विड्रॉ कर लिए थे, ठीक है। तो कुल मिला के लॉन्ग टर्म में साउथ कोरिया के अंदर एक इनसिक्योरिटी बढ़ रही है कि यूएस लॉन्ग टर्म में सिक्योरिटी की गारंटी दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा। इस वॉशिंगटन डिक्लेरेशन के थ्रू यूएस यही बोल रहा है कि हाँ भाई हम ये सिक्योरिटी आपको दे देंगे, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए। अब देखिए दुनिया गलत तरफ बढ़ रही है। 2018 में एक समय ऐसा था जब डोनाल्ड ट्रंप और नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन के बीच में बातचीत शुरू हुई थी। अगर ये बातचीत सक्सेसफुल हो जाती तो कहीं ना कहीं दुनिया आज दूसरी तरफ जाती, लेकिन कन्फ्रंटेशन का इतना माहौल है, पहले आप करो पहले आप करो की चीज में होता यह है कि कुछ ग्राउंड लेवल पर होता ही नहीं है। और अब यहां पे कन्फ्रंटेशन बढ़ता ही जा रहा है। नॉर्थ कोरिया अपनी बैलिस्टिक मिसाइल्स को टेस्ट कर रहा है, अपने न्यूक्लियर स्टॉकपाइल को बढ़ा रहा है और उसके बदले में यूएस साउथ कोरिया को बोल रहा है कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। कन्फ्रंटेशन बढ़ रहा है, सॉल्यूशन, पीसफुल सॉल्यूशन कहीं से भी निकलता नजर नहीं आ रहा है। नॉर्थ कोरिया समय समय पे अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स को टेस्ट करता रहता है, अपने न्यूक्लियर वेपन्स की टेस्टिंग के क्लेम करता रहता है। यूएस ज्यादा कुछ यहां पे कर नहीं पाता है। लॉन्ग टर्म में यूएस अपने इंटरेस्ट को इग्नोर करके किस हद तक साउथ कोरिया की मदद करेगा in case of a war, यह देखना बाकी है। So thank you for watching friends, I hope video में आपको मजा आया। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे के जाइएगा। ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों, कोर्सेज को आप चेकआउट कर सकते हैं, काफी इंटरेस्टिंग कोर्स, मतलब एक ही कोर्स अभी आपके लिए बनाया, चूंकि मैं कम कोर्सेज बनाऊंगा लेकिन इफेक्टिव बनाऊंगा। Have a great day friends, good.